दोस्तों, पूरी दुनिया में जितने भी electricvehicle मौजूद हैं, या तो वो डीसी या फिर एसी पावर से ऑपरेट किए जाते हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि इन्हें चार्ज करने के लिए अलग-अलग Connector यूज करना पड़ता था। हालांकि भारत ने अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया है, क्योंकि भारत के द्वारा दुनिया का पहला ऐसा EV Connector तैयार कर लिया गया है जिससे एसी और डीसी पावर electricvehicle को एक ही Connector के जरिए चार्ज किया जा सकता है। तो चलिए जानते हैं कि भारत ने EV Connector को कैसे विकसित किया। क्या दुनिया की बड़ी-बड़ी ईवी कंपनी भारत के द्वारा बनाए इस Connector का यूज करेगी? ये Connector कौन-कौन से electricvehicle में यूज किया जा सकता है? नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विकास और आप देख रहे हैं All Indiaaffairs। दरअसल गाइस, भारत में दुनिया का पहला AC/DC combined charging Connector को तैयार कर लिया गया है और BIS यानी कि ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के द्वारा इसको अप्रूवल भी मिल गया है। इस Connector का use light weight electricvehicle में किया जा सकता है। इससे एसी या डीसी दोनों तरह के electricvehicle को चार्ज किया जा सकता है। यहाँ एसी का मतलब अल्टरनेटिव करंट और डीसी का मतलब डायरेक्ट करंट से है। पहले जो electricvehicle होते थे उनमें अलग-अलग Connector का यूज किया जाता था, लेकिन भारत ने जो Connector बनाया है उसमें ज़्यादा होल मौजूद है, जिसमें से कुछ एसी और कुछ डीसी को सपोर्ट करते हैं और इसीलिए ये Connector दोनों तरह के electricvehicle को चार्ज कर सकता है। लेकिन फिलहाल इस Connector का इस्तेमाल सिर्फ लाइट वेट व्हीकल में किया जा सकता है, खासकर उन व्हीकल्स में जो 4 से 5 वाट तक के पावर को सपोर्ट करते हैं। वहीं 50 या 100 वाट के electricvehicles में इस Connector का यूज नहीं किया जा सकता है। इस Connector को भारत के TRAI department of science and Technology, NITI Aayog, इन सब ने मिलकर बनाया है। फिलहाल इस Connector के जरिए कुछ electricvehicle जैसे कि टू व्हीलर, थ्री व्हीलर और माइक्रो कार को चार्ज किया जा सकता है। दरअसल गाइस, BIS की स्थापना national standard body of India के द्वारा की गई है। शुरुआत में एक हॉलमार्क के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता था और फिर इसे अलग-अलग चीजों में जैसे कि फ्यूल्स, electricvehicle और कुछ मेडिकल डिवाइसेस में भी इस हॉलमार्क के रूप में इस्तेमाल किया जाने लगा। रिसेंटली BIS में कुछ स्टील कंपनी भी शामिल हुई है, यानी कि BIS ने दो कंपनी को स्पेशल कैटेगरी के स्टील बनाने का अप्रूवल दिया है, जिसमें टाटा और JSW शामिल है। ये दोनों कंपनी अब हाई क्वालिटी स्टील बनाएगी। इसका इस्तेमाल बड़े-बड़े कंटेनर बनाने में किया जाएगा। इस तरह के स्टील को फायर प्रूफ स्टील भी कहा जाता है। वर्तमान में दुनिया के ज्यादातर देशों में कंटेनर की सप्लाई चाइना के द्वारा किया जाता है। चीन बहुत से देशों को कंटेनर एक्सपोर्ट करता है, लेकिन अगर भारत भी धीरे-धीरे अपनी क्वालिटी को बढ़ाएगा तो आने वाले समय में भारत चीन से भी अच्छा कंटेनर बना सकेगा, जिससे इंटरनेशनल मार्केट में चीन के बजाय भारत के कंटेनर की डिमांड बढ़ेगी। तो भारत सरकार हर तरह से देश को आगे बढ़ाने का प्रयास कर रही है। हर दिन नए-नए Technology का आविष्कार हो रहा है और भारत के द्वारा बनाया गया ये Connector एसी और डीसी दोनों चार्जिंग को सपोर्ट करेगा। उम्मीद है कि भारत के द्वारा डेवलप की गई इस Connector की जानकारी आपको पसंद आई होगी। आपको क्या लगता है गाइस, विदेशी कंपनियां इस Connector का इस्तेमाल अपने electricvehicle में करेगी? अपने राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल से जरूर जुड़िए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।